ओके अलो प्रेंट कैसे हो आप सब में विशी और आप देख रहें बाउन टू इन्वेस यूटीब चैनल इस वीडियो में हम देखेंगे कल के लिए हमारी कौन सी वाच लिस्ट होंगी कौन से श्टोक बाइंग में होंगे कौन से श्टोक सेलिंग होंगे तो अभी तक आपन सीरीज बना रहें बाद में हम उसमें स्टेटेजी एड करने वाले बाद में अगर अच्छा रिस्वन्स बिला तो हम प्राइज एक्शन भी एड करेंगे तो अगर आपको कुछ लर्निंग करने कुछ जाना है तो सिंपल सा तरीका आप हमारी इस चैनल के साथ जूड़ जा वो आपको opportunity देते तब आपको buy या sell करना है तो जो हमारी list में पेला है वो ultra tech cement है ultra tech cement हमारी buying list में वो क्यो है वो देख लेते हैं तो इदर मेरे को एक triangle जैसा दिख रहा है अगर यह इसका triangle का breakout होता है लेकिन उससे पेले अगर uptrend आ जाता है तब भी हम buy कर सकते है लेकिन नॉर्मल है एक मेरे को downtrend दिख रहा है बाद में मेरे को इदर के आएक हरामी पेटन दिख रही है और इसमें volume भी है तो मेरे को लग रहा है कि कल यह reverse होके उपर जाने के chances देता है यह थोड़ा risky है लेकिन आपको उसमें proper trend में लोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी मेंस के अगर market bullies open होता है, bullies जाने का sign देता है तब आप उसमें buy entry ले सकते हैं लेकिन कोई दिक्कत नहीं अगर आपको इसके buying में लेके जाओगे अगर buying signal देता है तब बाद में next देख रहा हूँ तो buying list में मेरा TCS third है TCS QA वो देख लेते हैं तो normal से बात मैंने आपको इधर भी बोला था कि TCS इधर से अप जा सकता है लेकिन देखो इधर कि आपको एक red candle मिली बाद में फिर से undecidal आज भी undecidal मतलब क्या हुआ कि TCS अभी क्या है जो पूरा trend है उसको क्या है कि अभी reverse करने के chances बता रहा है अगर यह इधर से retrace भी हुआ तो भी अप जाएगा अगर यह चोथा stock है वो BPCL है BPCL क्यों है वो देख लेए थे तो BPCL को जब मैं add करा हूँ तो मेरे को क्या है कि इधर एक क्या है कि एक uptrend दिख रहा है बाद में इधर consolidate वाला part दिख रहा है अभी हाल फिलाल इधर AC pattern बना दिए जैसे अपसेट जाने का mood देने की तैयारी हो तो हो स देख लेते हैं तो HDFC normal सी बात है मेरे को एक uptrend दिख रहा है बाद में मेरे को इधर एक इंगल फिंग pattern दिख रही है तो हो सकता है कल अगर HDFC नीचे जाने का sign दे तो आपको एक अच्छा खासा sell में profit हो सकता है तो simple है अगर कल HDFC आपको selling moment देता है तब आप उसमें sell कर सकत नेक्स्ट जो है वो डिवी स्लेब है डिवी स्लेब क्यों है एक आपको अच्छा सा uptrend देखने को मिला है इधर आपको एक pattern मिले है तो कोई भी टोक उपर एक साथ नहीं जा सकता है तो हो सकता है आपको uptrend में दिख रहा यह थोड़ा retrace करने नीचे है या इधर से reverse हो जा से क्योंकि इधर यह pattern ऐसी बना रही है तो अगर यह reverse भी हो जाता है तब भी हमें downtrend में अच्छा मोंका मिलेगा अगर यह retrace भी करा है तो भी हम एक दिन में क्या है कि अपने इंट्राडे के लिए ले जा सके इंट्राडे में प्रोफिट बना सके लेकिन में बात है कल आप लेना तो यह हो गया चोटा ऐसा वीडियो हमारी ओर से अगर यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज जारो लाइक कॉमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप लाइक कॉमेंट करोगे तभी तो हमें motivation मिलेगा और हम इसे वीडियो आग जय हिन